For more Pollywood Gossip, hit the bell icon and never miss a video. Salman Khan की upcoming spy thriller में कुछ रियली extra wagon action sequences है जिसे और्डियंस काफी enjoy करेंगे. एक ऐसा ही special sequence है जो मुरगों में shoot किया गया था. इस shoot में Salman Khan घोड़ी पर सवार होकर कुछ spectacular action sequences करेंगे. ये रोल इतना challenging था कि Salman Khan को इसके लिए ready होने के लिए 3 दिन लग गए. मेंकर ज़र कोशिश कर रही है कि व्यूवर्स को एक larger than life action thriller देखने को मिले. इसी लिए हॉलिवड फिल्म्स ट्रॉई और अलेक्जांडर में काम कर चुके extra trainers की team को भी hire किया किया. ताकि ये scene perfection के साथ execute हो. और अब ऐसे fans को मिलेंगे Salman के कुछ high octane horse part scenes. अब तो ये scenes film के highlight बनेंगे. सल्मान खान की किटी में अलड़ी कई सारी फिल्में है. फिल्म टाइगर जिन्दा है की shooting राप कने के बाद वो अब race 3 की shooting शुरू कने वाले है. और फिर वो फिल्म भारत पर भी काम करते नज़र आएंगे. ऐसे में हम सोच रहे थे कि उनकी दबंग franchise का क्या होगा. तो अब हमें पता चला है कि दबंग 3 तो जल्द ही बनेगी और उस फिल्म की shooting अगले साल शुरू होगी. इतना ही नहीं इस फिल्म में पहली बार एक नहीं बलकि दो leading ladies होगी. बीच में ये चर्चा चली कि सोनाक्षी संहाब दबंग 3 का हिसान नहीं होगी. पर फिर हमें confirmation मिला कि रज्जो कहीं नहीं जा रही है और वो इस फिल्म में भी एक prominent role play करेंगी. इस फिल्म में flashback scenes भी होगे जिसे हमें पता चलेगा कि आखिर चुलबल पांडे रॉबिन हुद पांडे कैसे बने. और अब रज्जो सोनाक्षी की presence की cover सुनकर हम तो और भी ज्यादा excited हो गए है. और आप सल्मान खान का reality show Big Boss 11 काफी famous होता जा रहा है और इस शो में regularly नए नए guest आ रही है. इस बार शो पर आई television दुन्या की actor करनवीर बुहरा और उनसे मिलकर contestants काफी खुश हुए. करनवीर एक famous टेली आक्टर है जिन्होंने अपने अलग-अलग रोल से audience को engage किया है. और इस बार वो बिग बॉस के घर में आए और उन्होंने housemates और audience को खुब entertain किया और साथ ही शिलपा शिंदे को सुरक्षा कवट भी दिया. वेल बिग बॉस की बात करें तो surprises तो रुकने का नाम ही नहीं लेते और ये season तो जगड़े और लफड़े के लिए काफी famous हो गया है. खेर हमें तो इस शो में सल्मान खान के वीकेंड का वार सेग्मेंट काफी entertaining लगता है और इस बार जब उनके साथ आए थे करनवीर तो enjoyment का level काफी उंचा हो गया था. तो इस फ़न फिल एपिजोड की बारे में आपका क्या कहना है हमें जरूर बताएं. कोई भी tiger के साथ mess नहीं करता पर अब लग रहा है कि trend change हो रहा है और इस December कई regional films release हो रही है. यह जानते हुए कि सल्मान खान की फिल्म टाइगर जन्दा है रिलीस होने वाली है. एक ऐसी ही फिल्म है बेंगॉली सिनमा की Amazon ओभी जान जो कमलेश्वर मुकरजी का masterpiece है. टाइगर जन्दा है की तरह फैंस इस बेंगॉली फिल्म के टीजर से काफी fascinated है और इस फिल्म के टीजर ने डिजिटल बर्ल में काफी बस create कर दिया है. दोनों फिल्म के टीजर में काफी stunning visuals और intriguing sound effects है और अब ये दोनों फिल्म एक ऐसे clash की तरफ चल रही है जिसे 43 साल की सबसे बड़ी clash मानते है. और अब ये देखना काफी interesting होगा कि कौन सी फिल्म ये battle चीट लेगी? Any guesses हमें ज़रूर बताएं. टाइगर जिन्दा है सल्मान खान की motivated spy thriller अगले महीने release होने वाली है. और कल ही हमने आपको बताया था कि इस फिल्म का trailer 7 नवेंबर को launch होने वाला है. फैंस इस grand event का बीस सबरी से इंतिसार कर रही है और तब तक इस फिल्म की हर picture को खूब enjoy भी कर रही है. और ऐसे die-hard fans के लिए हम लाए है सल्मान खान की एक और picture जिसमें टाइगर आबुधावी के एरिट टेरेन पर एक वार वेहिकल चला रही है. अपना signature tiger scarf पहने आखों को glass से cover करके सल्मान की पूरी body language ये hint करती है कि फिल्म में काफी exciting scenes unfold होने वाले हैं. तो इस amazing picture के बारे में आपका क्या कहना है हमें जरूर बताएं. reality show big boss में हमने हीना खान को इन दिनों अपना worst behavior डिस्पले करते देखा है. और अब इस weekend का war episode में हमने सल्मान को उन्हें कड़ी words में निंदा करते देखा है. हीना खान का behavior इन दिनों काफी aggressive रहा है और उन्होंने big boss की standards के हिसाब से भी काफी misbehave किया है. माना की big boss show सभी को अपना standard रखने की permission देता है फिर भी वो bullying तो definitely allowed नहीं करता है. हमें इस बात की खुशी है कि सल्मान ये ensure कर रही है कि सभी घरवाले हमेशा control में रहे. तो क्या आप भी हमारे भाई जान को हीना की class लेते देखना चाहती है ताकि वो इस game की rules को follow करे. अपनी राए हमें जरूर बताएं. सल्मान कान अंधिनो काफी बिसल है और वो चल्द ही अपने आने वाले film रेस 3 की shooting शुरू करने वाले है. मगर फिल्म टाइगर जल्दा है कि post production of promotion के साथ 3 की शूप और वाले वर्जिन रियालडी शूप विक बहुंस क्या रखी शूप में काफी इसी को इसी को इसी को अपने बेंग इपने बेंग बेंचिन्स पर पूरा भ्यान देती है. सुल्तान के बारे में आपका क्या कहना है हम इस बिरूर करते हैं. सल्मान कान बाकाई में एक talented star है जो सभी को अपनी amazing और impressive screen presence से impress करते हैं. इतना कि सिर्फ उनकी presence से ही लोग crazy हो जाएंगे. इतने immensely talented star का fan base तो बहुत ही बड़ा है और उनका talent भी equally appalling है. No wonder, हलाकि इस फिल्म को official first look poster आउट हो चुका है, फिर भी कुछ fans इसे satisfied और content नहीं है. और वो खुद ही फिल्म टाइबर जंदा है कि customized poster versions बना रही है. यहाँ हमारे हाथ आया है एक fan made poster जो एक fan ने social media पर post किया है. तो क्या आप यह साथ बड़ से impressed है? अपनी राए हमारे साथ जरूर शेयर करें. सल्मान खान और काट्रीना के एक जमाने में एक दूसरे के प्यार में पागल थे. मगर किस्मत को इनका साथ मन्जूर नहीं था और इन दोनों का break up हो गया. अब यह दोनों अपनी लाव लाइफ में आगे बढ़ चुके हैं मगर एक बार फिर टेस्टिनी ने कुछ और प्लान किया और उन्हीं अपनी अपकमिंग स्पाय थ्रॉलर टाइगर जिंदा है की शूटिंग के लिए प्रोफेशनल रवल पर रियूनाइट करना पड़ा. इस फिल्म से उन्हीं वो प्लाटफॉर्म मिल गया जहां वो अपने डिफ्रेंसे सौट आउट करके एक बार फिर बॉन कर सके और इन दोनों ने वही किया. सल्मान और काट्रीना अब बेस्ट फ्रेंड्स है और इस पिचर में हम देख सकते हैं कि कैसे काट्रीना अपने नेक पे करके सल्मान की एक जोलग पाने की कोशिश कर रही है. ओ, तो है ना ये क्यूट पिचर? इस लवस्ट्रक लुप वाले पिचर से रिलेटिड कमेंट्स नीच अदि इस सेक्शन में शेर कीजिए और इस होट स्टोरी पर और अपडेट्स के लिए हमारे साल बने रही है. टाइम एन अगें टाइगर जंदा है कि मेकर्स इंडिजीनियस तरीके ढून रही है ताके उनकी फैन्स की अपटाइट बैट होती रहे और इसलिए उन्होंने एक और नया विडियो शेर किया है जिसमें उन्होंने इस फिल्म का नया म्यूसिक थीम टीजर लाँच किया. वाकई में ये वर्ट टीजर इस विडियो के लिए आप्ट है क्योंकि इसमें आटरनलीन रशिंग बीट के साथ परफेक्ट है जो फिल्म की पेस और जॉन्टर को सूट करती है. 22 डिसमबर को रिलीज होने वाली ये फिल्म टाइगर जिन्दा है, हर तरह से एक आउट अन आउट सुक्सेस है और अब इस म्यूजिक थीम टीजर से ये बखू भी प्रूफ होता है. आपको नहीं लगता? हमें जरूर बताए. सल्मान खान और काट्रीना कैफ पाट साल के लंबे गैप के बाद अपनी फिल्म एक था टाइगर की सीक्वल के लिए रियूनाइट हो रहे है. और इस बार टाइगर जिन्दा है नाम की सीक्वल को टैलन्टिट फिल्मेकर अलियाबाज जफ़र डाइरेक्ट कर रहे है. आली ने एंशॉर किया है कि इस फिल्म को हॉलिवुड लेवल की रेकिनिशन मिले और इसलिए उन्होंने हॉलिवुड अक्शन डिरेक्टर टॉम् तूम् तूथर्स को स्टन्स टारेक्ट करने के लिए रोब्ट इन किया है. इस फिल्म में कुछ अमेजिंग एरफाइट्स है जिन में चौपर्स भी यूज किये गए है. और इसी लिए हमारे हाथ आई है एक पिच्चर जिसमें अली, टाइग्रस, कट्रीना और बागी टीम मेंबर्स के साथ एक बड़े चौपर की सामने पोस कर रही है. आमी अटाय पहने ये सभी अप्यूरंस से हमें एंचान कर रहे हैं और हम उम्मेद करते हैं कि आने वाले दिनों में हमें इस लावली कबल की और भी तेर सारी पिच्चर देखने को मिलें. तो इस अमेज़िंग पिच्चर के बारे में आपका क्या कहना है हमें जरूर बताएं. सल्मान खान ने हाल ही अपनी फिल्म टाइगर जिन्दा है की शूटिंग राप अप की है और अब उनके फैन्स इस पीनियस ट्रिला के रिलीज होने का बेस सबरी से इंतिजार कर रही है जहां दबंग खान एक लाज़ दन लाइफ रोल में नज़र आएंगे. वेल और अब हम उनकी नेक्स प्रोजेक्ट रेस 3 की बैब करते हैं. जी हां इस यूजली सुक्सेसफुल रेस फ्रेंचाइज के थर्ड इनिंग की शूटिंग आने वाले दिनों में शुरू होने वाली है. In fact, मेकर्स ने इस फिल्म के ग्रैंट सेट की स्नीक पिंग भी ट्विटर पर शेयर की और कहा कि ये फिल्म E. 2018 में रिलीस होगी. उन्होंने अपने फैंस को प्रोमिस किया है कि इस फिल्म का ट्रीक्वल पहले दो इनिंग से ज्यादा बड़ा और बेटर होगा. वेल जब डेजी शाप, बॉबी देओल, जैकलीन फनांडिस और बॉलवुद के सल्तान सल्मान खान कास्ट हो रही हो तो रेज ट्री तो हर तरह से हिट होगी. और अब इस फिल्म की श्यूटिंग 9 नवेंबर को शुरू होगी तो हमें कुछ बिहाइंड दे सीन्स न्यूस का भी इंतिजार रहीगा, है ना? तो रेज ट्री की और अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहे और अपने कमेंट्स हमारे साथ ज़रूर शेयर करें. के लिए सेश्ट